A sum of money is borrowed and paid back into annual installment of RS-882 each allowing at 5% compound interest The sum borrowed was देखो इस तरह का question अगर आप इस percentage के value से solve करोगे तो बहुत आसानी से solve कर सकते हो 5% का क्या मतलब होता है? 5% का मतलब होता है simply 1 upon 20 तो अगर आपने 20 रूपीज कर्ज लिया होता तो 5% के rate से एक साल बाद आप इसको कितना return करते है? 20 से एक ज़्यादा that implies 21 और आपको पता है 1 year के लिए SI और CI दोनों सेम होता है अगर आप 2 years की बात करोगे तो 2 years के में कितना हो जाएगा? अगर आप 400 रूपीज लोन लिया होते तो compound interest में ये 2 years के बाद कितना हो जाएगा? simply हो जाएगा 441 ये clear है? वह ऐसा मिसले करते हैं कि simply ये हो जाएगा 21 upon 20 अगर 2 years का time है तो ये simply हो जाएगा इस दोनों का square इसका मतलब 400 से हो जाएगा ये 441 तो अगर आप इस EMI को equate करना चाहोगे तो first expression को किसे multiply करोगे? इसमें 21 से multiply कर दो तो यहाँ पे भी आपको 21 से multiply करना होगा इसमें ये 420 रूपीज कितने में पे करोगे? एक सल बाद 441 का now EMI अब given है 882 और यहाँ पे EMI कितना है? 441 तो इसमें अगर आप 2 से multiply करोगे तो आपको मिल जागा 882 तो इधर भी आपको 2 से multiply करना परेगा तो ये मिल जागा आपको 800 इसमें भी आप 2 से multiply कर दो तो आपको मिल जागा 882 तो यहाँ पे भी आप 2 से multiply कर दो तो यह आपको मिल जाएगा 840 तो यह मिल गए आपको 2 EMI और यह 2 मिल गए आपके प्रिंसिपल तो टोटल प्रिंसिपल कितना हो जाएगा 800 और 840 तो इंपलाई 1640 और यही आपका क्या होगा? अंसर अप्शन नमर भी so thanks for watching the video if you like the video, do subscribe the channel and share the channel with your friends